आप सबी का स्वागत हैं और यह काक्षा 10 की गरीट का पर आपके सामने है पूरा तो इस प्रकार के प्रस्ने जो जिनके प्रस्ने बाकी है उनके भी पूछे जा सकते हैं तो ये पूरा paper में आपके लिए यहां पर upload कर रहा हूं मैं कुछ प्रस्णों के उतर यहां बता दूँगा और जो बड़े सवाल है उनको मैं आपको अलग वीडियो के माजन से आपको यहां पर समझा दूँगा तो अभी तक आपने इस चलनल को सब्सक्राब नीगी तो ज़रूर सब्सक्राब कर लें ताकि आपको जो इसका वीडियो सुलीशन है जब भी मैं डालूंगा इसके वीडियो उप्लोड कि होने के बाद में इसका विडियो सुलीशन अलग से डाल दोंगा तो आप वहाँ से इसको देख सकेंगे तो सबसे पहले हम देखते हैं कि जो प्रसन संक्या एक है वो क्या है प्रसन संक्या एक है इसमें कि सबसे चोटी अबाजी संक्या कौन सी है पांच, चार, तेरा, दो तो इन में से सबसे चोटी अबाजी संक्या है प्राइम नमबर लिस्ट प्राइम नमबर वो है इसमें दो दो होता है वो सबसे चोटी अबाजे संग्या होती है सबसे चोटी अबाजे संग्या दो होती है और दो एक मातर सम अबाजे संग्या होती है कोई पूचे की विसम अबाजे संग्या कौन से होती है सबसे चोटी तो फिर मुटतर देंगे 3 जूसरा सवाल है इसमें समांतरस रेडी 7 10 13 और इसका एक पद दे रखा है इंका मान ङाजएगा 13 लंबर 3 है इसमें Sign- Data Art का मान कितने होता है एक यह आपके 600 सवाल यह 8.2 का साइनर जो मान होता है वो अंतरू टीन बटा 2 होता है कर्यक्टर आंसर वजएगा अंडरूट की नडवी की पटा 2 तो 4 इसमें 3 बार दिखाई दे रही तो हमारा जो बहुलक होगा वो 4 हो जाएगा तो 20 का जो correct answer इसमें होगा 4 यह तो आपके एक एक नमबर के 4 प्रसने थे अब बाग संग्या जो 2 हैं उसमें आपको रिट तानों की पूरती करनी है प्रसने संग्या 5 लगा कर 9 तक तो 5 स्वाले समेकर दे रहे हैं कि 4X स्क्वाइर प्लस 9X प्लस 5 बराबर 0 के मूलो का योग याद करना है इसका मतलब हमें alpha प्लस बीटा का मान याद करना है तो alpha प्लस बीटा क्या होता है? मैनस B बटा A मैनस B यादि कि मैनस के 9 बटा A कमान 4 हो जाएगा तो यहाँ जो अंसर आएगी वो आजाएगा मैनस के 9 बटा 4 यह जो इसके मूलो का योग हो जाएगा फिर अगला सवाल इसमें 6 स्वाल समातर सेड़े जे रहे हैं आपके इसमें 8, 15, 22, 29 इसका सार्व अंतर ज्याद करना है सार्व अंतर ज्याद करने के लिए हम इसका जो दूसरा पद 15 है उसमें से हम 8 को गटाएगे तो 15 में से 8 जाएगे तो इसे आमसर बचेंगे 7 तो हमें यह आपर बढ़ना है 7 फिर अगला सवाल है छटा पर्थम 5 विसम संख्याओं का माध्य गयाद करना है तो पर्थम 5 विसम संख्या कुन सी है 1, 3, 5, 7 और 9 यह पर्थम 5 जो विसम संख्या है इनका माध्य गयाद करने के लिए इन सब की करेंगे हम जोड 5 प्लस 3, 1 प्लस 3 प्लस 5 प्लस 7 प्लस 9 फिर इसमें जितनी संख्याँ एनका भाग देंगे इनके जो ओर जो आएगी वो आईगी 25 और 25 में 5 का भाग देंगे तो इसका आधसरा जाएंगे 5 तो पर्थम पांच विश्श्ण संख्याँ का जो माद्य होता है वो होता है इसमें 5 है अगला सवाल आपके समानतर जाएं कि यह लिखेंगे मतर के समानतर ⃦ फिर 9 सवाल इसमें मादिका ग्याद करने का आपको सुत्र लखना है तो माधिका जगाerv को बहुलक का सुत्र भी पूछा जा सकता है तो मादिका का जो सुत्र होता है वो है M बराबर L प्लस N बटा दो माइनस C अपॉन F इंटू H यह जो होता है वो मादिका का सुत्र होता है फिर आपको प्रसन सेंक्या 10 से लगा कर चौदा तक सही या गलत नोतर देना है पांच प्रसन आपके समें तो दस्वा प्रसन इसमें कि यदि किसे समातर से लड़ी का परतम पद ए है और उसका सारवंतर डी है तो A9 पद आपको करने के लिए सुत्र है A9 पद का मान होता है A A N बराबर A प्लस N एक इंटू D ये कतन सत्य है या फिर आस्थ नहि तो तो 3,-4. प्लस के 3ए और मैनस के 4टोां तो प्लस के 3ए और मैनस के 4 जो होते हैं वो प्लस का x और मैनस का y यह जो होता है वो 4-4,-5 sacred diamond में जर्कि यह कह रहे हैं कि दोइती च़ठर्शाच्वतांष में स्तीत हैं तो यह गलत हैं दूसरे में जो होता है वो x-osta होता है रुव ही है जो प्लस का होता है तो यह जो कतो हैं न हम गवी में आशात्त हैं गलत हैं फिर प्रसमसेंकिह 12 साइन थिटा बराबर अदरूर की नवरफा 2 होतो तो ठीक अबन हो गावं यह उपर भी आया हुट सवार ने अर्भार्प भी सिटा की रूत ह tart वान सई यह व्यूर्ड के सार्रा दो होता हैं तो यह बिल्कुल सत्रीकतन यह भी सिग्मा एफ एक्स अपॉन सिग्मा एफ सिग्मा एफ एक्स अपॉन सिग्मा एफ इस समांतर माधिकार ग्याद करने का सुत्र हैं तो हाँ ये भी सत्र हैं कि जो सुत्र देरका हैं वो समांतर माधिकार ग्याद करने का ही सुत्र हैं तो तेरवा सवाल भी प्रस्ट भी सत्र है तो ही क्योंकि इनका जब हम अंतर देखेंगे सार वंतर तो अलग अलग आएगा जोL विए अ नहीं है तो इसमाम लिखेंगे यह समांदस एड़ी नहीं इसलिए हम इसको यह समंदस एड़ी है इस ऐसा लिखा गया तो हम लिखेंगे यह आ सकते हैं यह पिर लिखेंगे गलत तहीं फिर प्रस्ट संक्या 15 इसमें यह जो सधार कि द्विगात अब उपत एकस स्कॉर प्लस साथ एकस प्लस दस इसके सुनने ग्यात करने तो सुनने ग्यात करने के लिए हम क्या करेंगे इसको गुणन खनविदी सहल करेंगे तो एकस स्कॉर प्लस जो साथ एकस प्लस दस बराबर जीरो लिखेंगे और फिर टुकड़ा करेंगे दस के दस के ऐसे टुकड़े करने 7 तो उनको 5 और 2 में तोड़ लेंगे 5 दोड़ लेंगे 5 दो ने 10 और 5 और 2 7 तो यह होजएगा X square प्लस 2 X plus 5 X plus 10 बराबर 0 तो यहां से X कॉमन हैगा तो यहां बचेगा X plus 2 और यहां से कॉमन हैगा 5 तो यहां बचेंगे X plus 2 बराबर 0 फिर एक बार हम को कॉमन लेंगे एक्स प्लस पांच को और एक बार एक्स प्लस दो को बराबर में लिखेंगे जीरो तो एक्स प्लस प्लस बराबर जीरो और एक्स प्लस दो बराबर जीरो तो एक्स का माना आएगा माइनस पांच और एक्स का माना जाएगा माइनस के दो तो ये इसके दोनु सुन्ज Benni होंगे, जिसकी गात जितनी होती हैं उसके उतनी ही सुन्ज LIKE में परापत होते हैं, dachte होते हैं, तो इसके उत्र हो जाएंगे, X बराबर मैंडिश के 5, X बराबर मैंडिश के 2, पिर प्रस्द सेंग्या S Rub16 में, तो सबसे पहले इसमें बाग देंगे, दो का तो ये 24 बार जाएगा, फिर दो का बाग देंगे 12 बार, फिर दो का इसमें 6 बार, फिर दो का देंगे इसमें 3 बार, और 3 का देंगे 1 बार, फिर इसमें हम बाग देंगे 3 का, तो 3 का बाग जाएगा इसमें 35 बार, फिर 5 का बाग जब देंगे साथ बारएवाद जैंगे एक ऑख तो失्मेर क्यों एक चीज़ दिखाई दिरीए तीन यह तीन दोनों में मिल रहे तो दोनों के जुक Vere visa मतीन आजएंगे तो सोल्वे क्या उतर हैं इसमें निआ पिता की आयू पुत्र के आयू की तीन गुनिये यह पुत्री की वर्तमान आयू एक्स है तो पांच वर्ष पस्चात पिता की ज्याद कीचे तो इसको में समिकन की रूप में बदल करियां पर लिखना है फिर अगला सवाल इसमें अठारबान समांतर से लुए यह एक मैनस दो मैनस पॉज़ आट इसके अगले दो पत निकालने तो संबान करें था कि NOTB कि यूँ तीन आएगा फिर इसके अगले दो पद और ज्याद करने के लिए माइनस आट में माइनस इसमें तीन जोड़ेंगे तो यह प्लस माइनस माइनस और इसका अगला पद जोगा माइनस के ग्यारा फिर माइनस के ग्यारा में माइनस के तीन और जोड़ेंगे इसका अगला पद आ होता हैं और खु कोस्त coefficient कमान भी अंडरूर यांडर्व बटा दोटा हैं डूनोंके लाफब्ट में कि इसको हम हल करेंगे तो इसके जानसर आजाएंगे वह लगया टिन बटा वंगाने विल्स होता है उए इंटॉ बिस्ट बठी करेंज अरो सुथे इन टु Random होता हैं ठेंटी ब्राबर रिंटी सथी एंसे तो है शुम मेंयी तो हैं घ्रिंटेशी दोनहें के दिर कि तो हम क्या करेंगे इस एचिए का इनन्रों सुंधा हमने बाग लगा देंगे तो नो का बाग लगाएंगे तिन सो छे इंटू छे सो पिजो तर करके जो भी अंसर आएगा वो हमारा एलसे आ जाएगा फिर अगली संक्याद जो दे रिखिए सवाल नमर बाइस एक द्विगात बाउपदे एक स्कॉयर मैनस चे एक्स मैनस चे के सुनिक को का गुनदफल अगर छे हैं तो एक कमान में गयात करना है सुनिक को का गुनदफल हम देखते हैं कि सुनिक को का गुनदफल क्या होता है यह होता है अलफा इंटू बीटा बराबर सी बटा ए तो सी कमान तो इसमें जो दे रखा हैं वो मैनस के चे हैं और एक जो मान दे र फीर स्कुंभाइस पाता एंड ऊपिश्य बघ्राइन कर आट समय टने गया करने मक्राइब तो रेके याध कर लगा लगा तो एक कमान नाइगा वो का लिए पी के किस्मान के लिए फी किस्मान के लिए निकाय 4x प्लस पी वाई प्लस आठ बराबर 2x फ्लस दो याइप ब्लस दो काम जो हल है वो अध्विती होगा अध्विती होने की जो शरत है वो एवन बता एटू इसनोट इक्वल टू बीवन बटा बीटू होता है तो यह ग्याद करेंगे हम इसमें एवन का मान इसमें 4 है और एक्टू को मान इसमें दो है इस नोट इक्वल टू बीवन का मान इसमें पी है और बीटू को मान इसमें दो है तो पी का जुमान है वह दो चार नहीं होना चाहिए बाकी कुछ भी और दूसरा मान हो सकता है और वहां जिसका हल होगा वह अधूत होगा पी इस नोट से इसमें आएगा फिर सवाल सेंकर चोबी से इसमें एक समानतर से रिखी और इसका मैं तीसवा पद याद करना है तो तीसवा पद याद करने के लिए सुथ लगाएंगे ए एन बराबर एक प्लस एन माइनस एक इंटू दी पहला पढ़ा इसमें 10 है और एन कमान समें और दी क का मान लिखे एन का मान इस पे ज्याद करींगे फिर सवाल नम्ब रिजो 25 ये टू टैन थर्टी अपन वन माइनस टेन स्कॉर 30 इन में टैन तिस का मान लिखे इसको हल करना है तो ये आसन से सवाल है टैन तीसका जुमान होता है वो एक बटा अंदर रूप 3 होता है उसको लिखके फिर इसका स्कुएर करना है फिर सवाल नमर 26 इसका माध़ी जाद करने के लिए हम इसको सिग्मा एफ-स अपन सिग्मा एफ के रूप में लिखके इसको हल करेंगे तो एफ की एक्स से गुना करके एफ-स वाले कॉलम बनाए तो इस सवाल में हमें इसी प्रकार का करना दे लिकलत Cohen記és मिरें इसको कर यहां चियुकर सक्तिया को करते पार उसको सब्सक्को करना है तो ऑजिए टारेक्ट वाला सवाल तो आप नहीं देखा तो जरूर देख लिए और इसका भी में वीडियो सुलिशन आपके जब बनाऊंगा तो तब यह वाला सवाल भी मैं स्वाल करके बता दूंगा फिर सवाल नंबर सुब्स बाक संक्या छे में एक रिबंदात में प्रस्नि चार नंबर का इसमें आपको ग मददात में प्रस्न लें के उन्ति र्च पर को शिद्व करना है तो यह आपके 8.4 का सवाल इसमें और इसका जाथावाला सवाल वह भी आट प।इट 4 का ही सवाल है भी फिर स्वाल सिंग्य 30 जो कि आपके चौदिय प्रस्णाली का सवाल है सोच्छात्रों के प्राप्तांग निमनेक साभणी में दिये गए हैं तो इनका मम अध्य ग्याद करना है माध्य ग्याद करने के लिए इसको संझे बारमबारता गयाद करेंगे ऐफ फिर मध्यक वर्ग गयाद करके यह अवपर मेने सुतर बदाए थैना मध्यकवला वो लगाकर सिमनी माध्यक जहाब करेंगे इस जिस्वाल है वो आपके смदे दियर का साथ पॉंट पांच तो पी कमान गयात करना है तो ये सवाल जो है वो आपके साथ पॉइंट पहले वाल जो प्रस्णावली थी सत्रा पॉइंट दो उसका सवाल है ये जो पहले किताब सेलती थी दस्वी बॉर्ड में वो वाले किताब का तो ये सत्रा पॉइंट दो का सवाल है यह 500 सवाल यह वहां से इसको दिया गया है तो आसल सवाल है इसके सवाल curtकि किताबे और पुरा रबेसे की तब उसम्हायद के सवाल दियागए तो इसको भी मैं आपको और अलग वीडियो चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब ने किया तो जरूर सब्सक्राइब करें ताकि इसी प्रकार की जुगनित के पेपर हैं और बाकि अन्य सब्जेक्ट के जो भी पेपर हैं वो सबसे पहले आपको यहां पर मिल सकें तो जल्दी मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक जेहिंद जे वारत